दोस्तो नमस्कार मैं हूँ मुरीज दिक्षित रात के 10 बज रहे हैं और मैं हूँ पठानकोर मंडी नैशनल हाईवे में घूमते घूमते पपरोला के अगर तारगड की तरह में जा रहा था तो कुछ लोग एक ट्रक को खड़ा करके बिल्कुल साथ में यहां का टेंपरेचर इस वक्त दो या तीन डिगरी होगा सर्द हवा चल रही है और यह लोग देखिए एक चूला बना कर अपने लिए चपातियां बना रहे हैं जब पता किया तो पता लगा कि यह वो लोग हैं जो यहां के पसूपालकों के लिए किसी बरदान से कम नहीं हमें तो अपने घरों हैं पंजाब से यह पंजाब से पंजाब के गुर्दासपूर से आए हुए हैं और मेहनत करते हैं पूरा दिन तूड़ी बेचेंगे लेकिन जो रोटी है ना यह खुद बनाएंगे किसी धाबे में नहीं खाते हैं तो यह देखिए भाई लोग कैसे बैठे हुए हैं आपक हैं क्योंकि बड़ा महत्तर पूर्ण रह जाता है कि तूड़ी बेचना हम कहते हैं कि पसू पालक जो है वह घास देते हैं और घास से ही सब कुछ हो जाता है हमें दूद मिल जाता है गायका लेकिन इसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है तो चलिए इन लोगों से कुछ आप अपना नाम बताएंगे विलियम सी आरे वह आपका नाम बढ़ी तो देखे भाई यह रात को दस वजे सब्सक्राइब लोग जो है वह चपाती यहां पर बना रहे हैं और यह बहुत देखिए गर्मीज संग जी तो देखें एक एक चपाती का जो ना मोल है जिसको हम कहते हैं कि महनत की रोटी सबसे अच्छी होती है तो यह महनत की रोटी ह है इसे ही लोग बना रहे हैं और यहां पर देखिए घना अंधेरा है अभी कोई गाड़ी यहां से नहीं गुजर रही है और यह हाईवे है पथानकुट मंडी नैशनल हाईवे और यह लोग है यह जो मैं विजूल आपको बता रहा हूं न यह देखिए सामने किस तरह से य रोटी की बवस्ता कर रहे हैं तो इन लोगों को मेरा सलाम है मेरा सल्यूट है क्योंकि मेहनत का फल मीटा होता है यह मैंने सुना था लेकिन प्रैक्टिकली आज इसको मैं देख रहा हूं तो भाई यह देख लीजिए कि रोटी जो है वह मेहनत की खाई है काफी खुशी होते हैं यार हमने पहले भी एसी वीडियो सामने आई थी जब एक ट्रक ड्राइवर थे मनाली जा रहे थे जब बाड आई थी और उनके टायर बदलने में हमने मदद की थी ना मुझे बड़ ज्यादा हो रही है इन्होंने भी खाना गाना तो मैं निकलता हूं बाई बाई